कुछ दिनों में कोरोना के कुछ केसिस बढ़ रहे हैं उसके उपर आज कल हमारे स्वास्थ्यमंत्री सौरब जी ने मीटिंग ली थी पूरे स्वास्थ्यमंत्राले की सभी एक्सपर्ट्स की आज मैंने उसके उपर मीटिंग ली पूरे देश भर का अगर हम देखें तो सेंट्रल गॉर्मेंट ने लगबग दो हफ़ते पहले छे स्टेट्स आइडेंटिफाई किये थे जिसमें करोना जादा बढ़ रहा है वो थे गुजराथ, महराष्ट्र, केरिला, करनाटका, तमिल्नाडू और तेलिंगाना उसमें दिल्ली नहीं था तो उन छे स्टेट्स में करोना जादा बढ़ रहा है उनको स्पेशल हिदायते दी गई थी वह यह आप थोड़ा सा ध्यान रखिए लेकिन हमने अपनी तरफ से क्योंकि दिल्ली में अगर हम देखें तो 15 मार्च को लगबग 42 केस थे जो डेली केस आते हैं यह बढ़के 15 दिन के अंदर 30 मार्च को 295 केस हो गए तो यह सडन जंप जो है यह थोड़ा सा पहले ही हमने इसको समझने की कोशिश की है कि यह क्यों बढ़ रहा है तो 30 आज को कल की डेट में 295 केस थे एक्टिव केस अभी तक के हो गए है 932 और टोटल टेस्ट्स जो हमने कल किये थे वो थे 2363 वैसे अभी कोई चिंता की बात नहीं है 295 केस है लेकिन हम समय रहते जो भी स्टेप्स उठाने के जरूरत है वो उठा रहे हैं अभी तक टोटल टीन डेट्स हुई है उनमें दो डेट्स परसों हुई थी और एक डेट्स और चार-पांच दिन पहले हुई थी यह तीनों ड डिजीज को मॉर्बिडिटी जो है वो बहुत सीवियर थी तीनों केसे में तो ऐसा अनुमान है कि डेट को मॉर्बिडिटी की वज़े से हुई है और शायद करोना इंसीडेंटल था पर यह कहां नहीं जा सकता तो जैसे एक केस है जिसमें किड्नी का ट्रांस्प्लांट हु है कि तीन केसे ऐसे डेट हुई है जिनको करोना था इन तीन में से दो दिल्ली के बाहर के रहने वाले थे अभी इस वक्त जितने भी हमारे केसे पॉसिटिव आते हैं 100% केसे की हम जिनोम सिक्वेंसिंग करा रहे हैं उसका हमारा मकसद यह है कि अगर कोई भी नया वेरियंट अगर निकल के आये तो हमारे को पहले से पता चल जाए कि कहीं कोई चिंटा का विशे तो नहीं है तो 100% केसे की जिनोम सिक्वेंसिंग करा रहे हैं इस वक्त जो सबसे प्रिडॉमिनेंट वेरियंट आ रहा है वो है एक्स बी बी 1.16 सब्सक्राइस। लगब फॉूर्टी jakiś फटी पर्सेंट केसे से यह वाला वेरियंट है और जो बाकी भी रहे हैं उनमेंगी 20 के कुछ ब्रीम कि कुछ इसकी कम है लेकिन evasion to immunization है कि अगर आपने वैक्सिन भी लगवा रखा है तो ये उसका उसकी परवा नहीं करता है ये उसके भावजूद भी इन्वेड कर जाता है एक जो हम लोग दिल्ली में कर रहे हैं कि सीवेज जो है उससे हम advance में पता करने की कोशिश करते हैं कि कहीं कोर करते हैं पहले अगर कोरोना आता है तो पहले सीवेज में करोना डिटेक्ट होना चालू हो जाता है मिड फेबररी तक zero completely पूरे दिल्ली में नेगेटिव था उसके बाद से धीरे-धीरे positive कुछ-कुछ samples में आना चालू हुआ और पिछले 15 दिन में अभी सीवेज में positive इसके वो निकल के आ रहे हैं हमारी इसको लेके पूरी तयारी है वैसे तो कोई भी चिंता करने की जरूट नहीं है बहुत कम अभी cases है और कोई severity भी नहीं है लेकिन तयारियों को देखते हुए हमारी 7986 beds हमारे अभी तयार हैं कोरोना के लिए इसमें oxygen वाले beds भी है इसमें ventilator beds भी हैं इसमें ICU भी हैं 7986 beds है जिसमें 66 beds के वल उक्यूपाइब है आट 66 आटी PCR के tests करने की हमारे पास sufficient क्षमता है लग बग 4000 tests हम सरकारी labs में करने के लिए हमारे पास क्षमता है और private labs में तो एक लाग से ज्यादा test per day करने के क्षमता है वैक्सीन भी बहुत अच्छा performance अभी त अच्छा रहा 18 plus की category में तो लगबग सबको vaccine लग चुकी है और 18 से निचली उसमें आएं तो first dose सबको लग चुकी है second dose भी 85% के लगबग लोगों को लग चुकी है हमें बस sufficient ambulance है sufficient oxygen available है sufficient oxygen storage की capacity है 26 मार्च को हम लोगों ने 38 सरकारी दिली सरकार के hospitals की खुद बखुद एक mock drill की थी की बाईचान सगर हो जाए तो और इसमें जितने मालीजे को equipment काम नहीं कर रहा था oxygen वाली available है नहीं है vaccination सारी चीजों की एक से trial करके देखा था कि सारी चीजे काम कर रही है की नहीं कर रही है अब केंदर सरकार के देश आए हैं 10 और 11 अप्रेल को एक बारी सारे सरकारी और private hospitals की mock drill की जाएगी इसके उपर दिली सरकारे campaign चलाएगी अब एक media campaign चलाया जाएगा लोगों को करोना के बारे में जागरूख करने के लिए और एहतियात बरतने के लिए कि कोवीड appropriate behavior follow किया एयरपोर्ट के उपर 2% के लगबग passengers को random testing की जा रही है और जितने भी दिली सरकार के hospitals हैं सबको बोल दिया गया है कि isolation wards corona patients के लिए रखे हैं कहीं ऐसा नहों कि किसी को बहुत serious माली ILBS ILBS में किसी को kidney transplant हुआ उसको corona हो गया और उसको corona वेले hospital में नहीं दे जाएंगे हम वहीं पर isolation bed होगा तो वहीं पर उसको एक अलग वाड में कर देंगे तो उसका corona का kidney का भी treatment होता रहेगा और उसका corona तो हर अस्पिताल के अंदर एक isolation ward की तैयारी की गई है जितने सार केसेज हैं acute respiratory disease वाले उनमें जैसे ही मरीज एंटर करता है hospital में उसको तुरंत मास दे दिया जाता है उनको 100% उनके tests किये जा रहे हैं और जितने influenza वाल लाइक symptoms वाले patients हैं उनको 5% उनके random tests किये जा रहे हैं तो overall दिल्ली में लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है सरकार सरी तरह से किसी भी eventuality को face करने के लिए तैयार है सर्थ बूस्टर डूस्ट का क्या स्टेटर से प्यूटी हमने रहे हैं कि अब बहुत कम हो रहे हैं कि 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 लोगी लाकर जाता है इसका क्या स्टेटर सब्सक्राइब अब ही मास्क की जरूरत हम जितने भी जिनको भी सारी patients हैं जो कि influenza like symptoms हैं इस तरह की सांस की बिमारी हैं उनको हम सबको वो कहेंगे कि आप मास्क लगा के रखिये लेकिन अभी केंदर सरकार की तरफ से कोई guideline नहीं है और जैसे-जैसे केंदर सरकार guide करेगी हम उस पर steps लेंगे अगर ऐसी कोई जरूरत होगी तो हम समय समय पर करते रहेंगे We are recommending masks to those who have respiratory disease like SARI, AI, LI, etc. Airport पे 2% कर दी है जरूरत पड़ेगे तो बढ़ाएंगे विकाज ये सारी चीजे जो भी हम कर रहा हैं सबसे साथा expertise केंदर सरकार के पास है and we look up to the central government for giving guidelines from time to time जैसे-जैसे केंदर सरकार हमें guide करेगी हम उसको पूरी तरह से follow करेंगे अब इस पूरी तरह से फॉलो करेंगे उसको आपको याद होगा कि disaster management से अलग कर दिया गया था COVID को So now this is not being monitored by DDMA or NDMA Thank you